Hey, good morning and welcome back to our YouTube channel. So आज जो हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो फॉर क्लास 10th के बच्चों के लिए आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं trigonometry के बारे में। तो इस वीडियो में जो हम लोग देखेंगे, आज देखेंगे कि क्या होता है trigonometry का मतलब क्या होता है और trigonometry में करना क्या होता है हमें, हम इन सब चीज़ों के बारे में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक trigonometry. तो जैसा कि बच्चों आपको पता है कि trigonometry का मतलब होता है, ट्राई का मतलब होता है थ्री, गॉन का मतलब होता है साइड और मैट्री का मतलब होता है मेजरमेंट। मतलब a close figure bounded by three side, जिसको आप तीन साइडों से जो बाउंडेड होता है उसी को आप बोलते हो ट्रायंगल। ओके, और ट्रायंगल का मेजरमेंट जहाँ पे करते हैं जिस ब्रांच में, उसको बोलते हैं trigonometry. A branch of mathematics where we can measure all the angles and sides of the triangle is called trigonometry. अब यार एक बात समझिएगा, ये हमें समझ आ गया trigonometry में क्या करते हैं, ट्रायंगल्स का मेजरमेंट करते हैं। कैसे करते हैं वो हम देख लेंगे। एक्चुअली क्या होता है ना बच्चों की trigonometry ट्रायंगल्स तो बहुत टाइप्स के होते हैं, तो acute angle triangle, obtuse angle triangle, right angle triangle, equilateral triangle और आइसोसेलेस ट्रायंगल, कई सारे होते हैं। लेकिन हमें अभी कुछ सभी नहीं पढ़ने हैं, हमें केवल कुछ ही ट्रायंगल, एक ट्रायंगल के बारे में पढ़ना है क्लास 10th में, और वो है आपका right angle triangle. Class 10th में जो आपकी बात की जाती है वो राइट एंगल ट्रायंगल की बात की जा रही है। तो अब बात समझिएगा, तो ट्रायंगल कौन सा होगा हमारा, right angle triangle. Okay, right angle triangle. तो अब बात समझिएगा राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है। ऐसा ट्रायंगल जिसमें कि एक एंगल जो होता है आपका 90 डिग्री होता है। चाहे आपका कैसा भी मैं ट्रायंगल बना दूं, अगर ये 90 डिग्री है, आपको पता होना चाहिए कि 90 डिग्री के अपोजिट साइड को आप बोलते हो हाइपोटेनस। हाइपोटेनस, और हाइपोटेनस को हिंदी में कर्ण भी बोलते हैं, और 90 के अपोजिट साइड को आप बोलते हो हाइपोटेनस। ओके, समझ आ गया ना। चाहे वो कहीं पे भी हो, कैसी भी, अगर मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे ये 90 है तो ऑफकोर्स ये साइड आपकी हाइपोटेनस होगी। तो ये चीज़ों के बारे में आपको क्लियर होना चाहिए। तो ये हो गया आपका हाइपोटेनस। जिस पे ट्रायंगल बना होता है उसको आप बोलते हो बेस, और बेस को अगर हिंदी में बात किया जाए तो उसको बोलते हैं आधार। और जो परपेंडिकुलर होता है, जो ये है, इसको बोलते हैं आप परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर को हिंदी का मतलब होता है इसको लंब भी बोलते हैं, लंब। तो अब हाइपोटेनस को हम लोग h से रिप्रेजेंट करेंगे, बेस को हम लोग b से रिप्रेजेंट करेंगे, परपेंडिकुलर को p से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे। एक्चुअली क्या होता है कि आपको पता है कि हम लोग ट्रायंगल का मेजरमेंट कर रहे हैं और ट्रायंगल में दो चीज़ें होती हैं, एक होती है आपकी साइड और एक होती है आपकी एंगल। तो जो आपकी trigonometry बेस्ड है, आपके सब टॉपिक जो बने हुए हैं उसमें आप या तो पढ़ोगे आप मेजरमेंट ऑफ साइड और फिर उसके बाद में आप पढ़ोगे मेजरमेंट ऑफ एंगल, फिर आप पढ़ोगे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, फिर आप पढ़ोगे उसके आइडेंटिटीज के क्वेश्चंस, फिर आप पढ़ोगे इसके एप्लीकेशन ऑफ trigonometry जिसको आप बोलते हो हाइट एंड डिस्टेंस। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे डिटेल में। तो अभी आज जो हम लोग बात करने जा रहे हैं वो ट्रायंगल की साइड कैसे मेजरमेंट की जा सकती है, हम उनके बारे में बात करने जा रहे हैं। और ट्रायंगल कौन सा है आपका? राइट एंगल ट्रायंगल है। तो अब जैसा हमें पता चला कि ट्रायंगल का मेजरमेंट है, और जो आज का हमारा टॉपिक है वो है हमारा measurement of side. Measurement of side. बेटा साइड कितनी होगी, साइड किसकी? साइड है आपकी ट्रायंगल की। ओके, ट्रायंगल कौन सा आपका? Right angle triangle. और राइट एंगल ट्रायंगल में तीन साइड है, उन साइडों के नेम्स क्या क्या होते हैं? हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर और बेस। अब बात समझिएगा, आपको ये समझ आ गया कि हाँ राइट एंगल ट्रायंगल, ट्रायंगल का मेजरमेंट, तो trigonometry कहाँ से कनेक्ट होगी? तो आप समझिएगा कुछ होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होते हैं। रेशियो किसके होंगे? वो साइड के होंगे। और ये कितने होते हैं आपको समझ में आना चाहिए। एक होता है आपका sine, cos, tan, cosec, sec, cot, या साइन, कॉसेक, सेक और कॉट। इस तरह से आपको लर्न करना चाहिए। इस जल्दी जल्दी बोलिएगा, <clears throat> sine cos tan cosec sec cot, sine cos tan cosec sec cot, sine cos tan cosec sec cot. अगर जल्दी से आप बोल पाओगे तभी आप चीज़ों को समझ पाओगे। ओके, अच्छा, साइन को हम लोग ना साइन SIN लिखा है कहीं कहीं पे, SI actually ये होता है साइन SINE, लेकिन शॉर्टकट में यस साइन लिखते हैं। कॉस नहीं होता है, को साइन होता है, जिसको आप शॉर्ट ट्रिक में क्या बोलते हो? कॉस। टेन नहीं होता है, टेंजेंट होता है, लेकिन शॉर्ट में आप क्या बोलते हो? टेन। कॉसेंट होता है, जिसको शॉर्ट ट्रिक में कॉसेक बोलते हो। सेक नहीं होता है, सेकेंट होता है, तो जिसको आप बोलते हो सेक। ऐसे ये करके कॉटेंट होता है, जिसको आप बोलते हो कॉट। एक्चुअली ये शॉर्ट में नेम दिए गए हैं, sine cos tan cosec sec cot. Okay, अच्छा, अब इन trigonometry का रिलेशन क्या है साइड के साथ में, तो बात समझिएगा, आपको एक फॉर्मूला बता दूं मैं ताकि आप याद लर्न कर पाओ इन सभी को। तो फॉर्मूले के हिसाब से आप समझिएगा, एक फॉर्मूला याद रखिएगा, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, तो ये चीज़ें ऐसे करके, या फिर पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ऐसे पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। तो P का मतलब, P से रिलेशन जो है हमारा, उसका मतलब है, P का मतलब है हमारा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, ठीक है। B का मतलब है आपका बेस, P का मतलब है आपका परपेंडिकुलर, AH का मतलब है आपका हाइपोटेनस, AH तो आपको पता है हाइपोटेनस, बी का मतलब है आपका बेस से। तो अब बात समझिएगा, इसको हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं फॉर्मूले को थोड़ा सा trigonometry के शेप में। कैसे याद करोगे आप, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है ना। तो अब क्या होगा, P से यहाँ पे आप क्या लिखे, sine, cos, tan, cosec, sec, cot, okay, sine cos tan cosec sec cot, ऐसे आप ये चीज़ आप लिख लीजिएगा। तो अब इससे क्या हमें पता चला, हमें कुछ रेशियोज के बारे में पता चला। क्या पता चला कि साइन थीटा, एक्चुअली ये देखिएगा कहीं पे आपको सिंगल साइन लिखा नहीं मिलेगा, आप हमेशा ध्यान रखिएगा इस ट्रायंगल का ये एंगल आपका थीटा है, अगर ये थीटा है जो कि एक्यूट एंगल है हमारा, तो इसको साइन थीटा बोलना, और इस थीटा के लिए आप समझिएगा ये बेस है और ये परपेंडिकुलर है, ये आपका हाइपोटेनस है। तो साइन थीटा आप कैसे याद रखोगे, साइन थीटा कैसे, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है। कॉस, फिर कॉस थीटा आपका कितना होगा, कॉस थीटा क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस होता है। फिर कि टेन थीटा आपका कितना होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। ऐसे ही आप देखिएगा कॉसेक थीटा आपका कितना होगा, cosec theta hypotenuse upon perpendicular. Sec theta आपका कितना हो जाएगा, sec theta hypotenuse upon base हो जाएगा। कॉट थीटा कितना हो जाएगा, cot theta upon base upon base upon perpendicular हो जाएगा। आपको ये चीज़ समझ आई, इनसे क्या होता है, हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो समझ आ गए होंगे, हमें परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनस के बारे में समझ आ गया, इन दोनों को कनेक्ट यहाँ से किया मैंने, आपको क्लियर हो गया। साइन थीटा क्या, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, कॉस क्या, बेस अपॉन हाइपोटेनस, टेन क्या, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब कॉसेक क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर, से क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस अपॉन बेस, कॉट क्या हो जाएगा, Base upon perpendicular. ये जो रेशियो है ना, रेशियो किसका होगा आपका? साइड का। कौन सी साइड का? राइट एंगल ट्रायंगल की साइड का। ट्रायंगल में कौन सी तीन चीजें होती हैं? परपेंडिकुलर, बेस और हाइपोटेनस। उसी को आपने PBH में इनसे रिप्रेजेंट किया हुआ है। और ये आपके sine cos tan cosec sec cot आपके क्या हैं? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हैं। अब इन सब चीज़ों को हम लोग कैसे क्वेश्चन में हम लोग अप्लाई करेंगे उस चीज़ के बारे में थोड़ा हम लोग देखेंगे। पहले हम लोग कुछ चीज़ों के बारे में यहीं से हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। एक्चुअली क्या है बेटा कि यहाँ पे दे रखा है आपका ये चीज आने के बाद में आपको ये समझ आ गया जो साइन का रेशियो क्या होता है, वो चीज क्लियर हो गई आपकी। लेकिन आपको ये समझ नहीं आ रहा है कि देखिएगा साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस और कॉसेक होता है हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर, एक दूसरे के रेसिप्रोकल है कि नहीं है? इसी को तो आप रेसिप्रोकल बोलते हो, परपेंडिकुलर हाइपोटेनस का हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर हो गया। तो इससे हमें कुछ फॉर्मूला ये समझ आ गया कि साइन थीटा जो होता है वो कॉसेक का अपोजिट होता है। साइन किसका अपोजिट होता है? रेसिप्रोकल होता है cosec theta. Sine theta equal to होता है 1 अपॉन कॉसेक थीटा, या फिर आप बोल सकते हो कॉसेक थीटा इक्वल हो जाएगा 1 अपॉन साइन थीटा। ओके, ये पहला। सेकेंड में अगर मैं बोलूं कि कॉस थीटा जो होता है, देखिए कॉस क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनस, और सेक क्या होता है? Hypotenuse upon base. तो जो कॉस थीटा होता है वो होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस और हाइपोटेनस अपॉन बेस। तो कॉस किसका रेसिप्रोकल होता है? सेक का। तो कॉस थीटा क्या हो जाएगा? 1 अपॉन सेक थीटा। या फिर आप ये भी बोल सकते हो सेक थीटा इक्वल हो जाएगा 1 अपॉन कॉस थीटा, आप ना क्रॉस मल्टीप्लाई करा दोगे। थर्ड देखिएगा, टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, कॉट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो टेन का रेसिप्रोकल कौन होता है? टेन थीटा इक्वल टू होता है 1 अपॉन कॉट थीटा। तो ये चीज आप याद रखोगे। पहले तो आप रेशियो याद रखोगे, कैसे? साइन थीटा इक्वल टू कितना? Perpendicular upon hypotenuse, cos theta कितना? Base upon hypotenuse, tan theta कितना? Perpendicular upon base, cosec theta कितना? Hypotenuse upon perpendicular, sec theta कितना? Hypotenuse upon base, cot theta कितना? Base upon perpendicular. इन सब चीजों को पहले आप लर्न करोगे। ओके, फिर इससे हमें रिजल्ट क्या समझ आया कि साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस और कॉसेक होता है हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। तो इससे क्या समझ आया? साइन और कॉसेक एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, ऐसे कॉस और सेक आपके रेसिप्रोकल हैं, ऐसे टेन और कॉट आपके रेसिप्रोकल हैं। क्लियर है यहाँ तक? अच्छा, इसके बाद में हमें यहीं से फॉर्मूला ड्राइव मैं अगर कर दूं तो फॉर्मूला कैसे ड्राइव करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई करा देते हैं, तो क्या हो जाएगा आपका क्रॉस फॉर क्या हो जाएगा? Sine theta into cosec theta कितना होता है? 1। ये चीज याद रखिएगा। ऐसे इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई अगर मैं करा दूं तो cos theta into sec theta कितना होता है? 1। ऐसे करके यहां से हम लोग मल्टीप्लाई करा दें तो tan theta into cot theta कितना होता है? Tan theta into cot theta कितना होता है बेटा? 1।
तो ये सब चीज़ों के बारे में समझ आ गया। तो अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस के बारे में देख लेते हैं ताकि जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा और क्लियर हो जाए अच्छे से, ठीक है ना। तो हम लोगों को ये समझ आ गया कि trigonometry जो होती है वो ट्रायंगल पे बेस्ड होती है, और अभी हम लोग देख रहे हैं ट्रायंगल्स की साइड के बारे में। तो जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, if sine ए, देखिएगा साइन के साथ में यहाँ पे एंगल आ गया ना, मैंने जो थीटा लिया था यहाँ ए लिया है, मतलब आपका जो ट्रायंगल को ये जो होगा वो राइट एंगल ट्रायंगल होगा, ए बी सी। देखिएगा ए अगर यहाँ लिखा है तो आप ए हो सके तो यहाँ पे लिख लीजिएगा, इसको कुछ भी नेम दे दो, आप सी लिख लो यहाँ या बी लिख लो, सी यहाँ लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस ए इधर रखोगे ताकि हमें अभी क्योंकि हमारा धीरे धीरे करके कॉन्सेप्ट थोड़ा और क्लियर होगा, फिर आप चाहें जहाँ मर्जी हो वहाँ पे आप रखिएगा। ए ये है तो ए के लिए आपको पता है कि ये फिर आपका हो जाएगा बेस और ये आपका हो जाएगा परपेंडिकुलर और ये आपका है हाइपोटेनस, करेक्ट है। अच्छा, सिंस we have, आपके पास क्या दे रखा है, साइन ए, साइन ए कितना 8/17, और आपको पता है कि साइन थीटा इक्वल टू कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। आपको पता है ना, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, या फिर पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। तो साइन क्या होगा आपका, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ठीक है ना। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो ये आपका है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस ना, साइन यही होता है रेशियो। तो परपेंडिकुलर हो गया आपका 8 और हाइपोटेनस हो गया आपका 17। तो आपको ये परपेंडिकुलर मिल गया और आपको मिल गया हाइपोटेनस। अब बेस नहीं पता, तो बेस नहीं पता तो इसके लिए आप राइट एंगल ट्रायंगल में जब दो साइडें आपको दी जाएं और एक साइड आपको निकालनी पड़े तो वो इसमें क्या लगाते हैं हम लोग, पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या होता है now by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem क्या होती है, पाइथागोरस थ्योरम हमारी होती हाइपोटेनस का स्क्वायर, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल होता है परपेंडिकुलर स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ये होती है आपकी पाइथागोरस थ्योरम। तो हाइपोटेनस आपकी कितनी है, 17 रख लिया मैंने, परपेंडिकुलर कितना है 8, 8 का स्क्वायर रख लिया, बेस कितना है आपका AB है, तो ये क्या हो जाएगा AB का स्क्वायर हो गया। तो 17 का स्क्वायर कितना होता है 289, से ये 8 का स्क्वायर 64, ये क्या हो गया आपका AB square. अब 289 से 64 माइनस होगा तो कितना होगा 225 बचेगा आपका, करेक्ट है। इसको माइनस करने पे तो AB की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई आपकी 15। तो जो AB आ गया, जो बेस आ गया वो आपका कितना आ गया 15 आ गया, करेक्ट है यहाँ तक। तो आपको क्या था वहाँ पे दो साइडें आपको दे रखी थी, तो बाय पाइथागोरस थ्योरम आपने थर्ड साइड निकालनी है, स्टेप 1 यही थी आपकी। तीसरी साइड जब निकल आएगी आपकी, अब हम लोग इसमें बोला फाइंड ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, तो सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बता देने हैं। तो आपके सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या होते हैं, सभी ट्रिग्नोमेट्रिक कौन से होते हैं, sine A, cos A, cot tan A, Sine A of angle A बताने ना, sine cos tan, cosec A, cot A, cosec sec, sec A और फिर कॉट ए, यही तो आपके हैं सभी के सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। बता देते हैं, साइन ए तो हमें दे रखा है 8/17। आप चाहो तो शॉर्ट में लिख लो, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, ठीक है ना। तो ये साइन हो गया। कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो बेस कितना है 15, हाइपोटेनस कितना है 17, तो ये कितना हो गया आपका 15/17। टेन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है आपका 8, बेस कितना है आपका 15, करेक्ट है। अब बस इन सभी चीज़ों के बारे में अब ये मत देखो cosec hypotenuse upon perpendicular. Short में मैं बताऊं, अभी फॉर्मूले आपने देखे थे, साइन किसका उल्टा था, कॉसेक का ना, कॉसेक का साइन रिवर्स था ना, तो इसको रिवर्स कर दो फ्रैक्शन को, तो इसका कितना हो जाएगा 17/8 हो जाएगा। सेक किसका रेसिप्रोकल था, कॉस का, तो कॉस के फ्रैक्शन को रिवर्स कर दो 17/15। सेक क्या होता है आपका, हाइपोटेनस अपॉन बेस ना, तो हाइपोटेनस देखो ना 17 है, बेस देखो ना 15 है, करेक्ट है। आप सीधे ऐसे कर सकते हो। साइन कॉस टेन निकला है तो आप यहाँ से क्लियर कर सकते हो। कॉट ए कितना होगा, कॉट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, या टेन का रेसिप्रोकल होता है 8/15। समझ आया कि नहीं आया यहां तक? ये क्वेश्चन I hope आपको क्लियर हो गया होगा, 10 का साइन कॉस टेन, जिसमें से सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आपको निकालने होते हैं, ठीक है ना। तो आपको ये क्वेश्चन आपको मैं दे रहा हूं, ये आपको करके मुझे कमेंट करने हैं सभी साइड के बारे में। जैसा कि आपको 10 ए दे रखा है तो आप राइट एंगल बनाओगे, राइट एंगल में कितना ए यहाँ पे बी सी, और ये अगर एंगल ए है और 10 ए कितना आपको दे रखा है, 10 A equal to √3, और √3/1 लिख सकता हूँ ना मैं। और 10 क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो परपेंडिकुलर हो जाएगा √3 और बेस हो जाएगा 1। आप पाइथागोरस से आप हाइपोटेनस का स्क्वायर निकालोगे, perpendicular square plus base square, तो परपेंडिकुलर √3 है तो √3 का स्क्वायर 3 प्लस 1 ये 4 आएगा, जिससे हाइपोटेनस कितना निकल आएगा, 2 निकल आएगा। अब आपको इसी तरीके से सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बताने हैं। जैसे साइन ए कितना होगा, साइन होगा हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो कितना होगा √3/2। ऐसे ही करके आपको इस क्वेश्चंस के सभी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आपको करने हैं, ठीक है ना। क्लियर है। यहाँ पे कहीं कहीं पे अगर मैं यहाँ पे ये लिख देता, ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं लिख देता 2 sin A equal to √3, अब यहाँ पे कैसे हम लोग निकालेंगे, तो देखिएगा इसको साइन ए इक्वल टू आप कैसे चेंज कर लोगे, √3 2 का क्रॉस मल्टीप्लाई, देखो हो गया ना ये हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, करेक्ट है ना। आप ऐसे करके आप कन्वर्ट कर लोगे उनको। अगर इस तरह से आपका ये चीज़ दे रखी है तो कैसे करेंगे, क्लियर है यहाँ पे।
तो यहाँ ये था आपके क्वेश्चंस के बारे में। I hope आपको यहाँ से एक क्वेश्चन से आपको क्लियर हो गया होगा। एक क्वेश्चन आप करिएगा। तो मैं एक फॉर्मूला बताने जा रहा हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी trigonometry में, ठीक है ना। तो जैसे कि आपको मैं रफ कर देता हूँ बोर्ड, अगर आपका छूट जाता है तो आप वीडियो को पॉज करके आप नोट डाउन कर सकते हैं, समझ सकते हैं चीज़ों के बारे में। ओके, तो अब ना एक हम लोग फॉर्मूले की बात करने जा रहे हैं वो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही आपके जो होता है tan theta equal to होता है sine theta upon cos theta. अच्छा, ये क्यों होता है, ये क्यों ऐसा है? क्योंकि आप बात समझिएगा, आप ट्रायंगल का मेजरमेंट पढ़ रहे हैं तो ट्रायंगल में ए बी सी और ये थीटा मतलब ये आपका एंगल थीटा है, ठीक है ना, समझ गए ना, यही आपका एंगल थीटा है। तो ये होता है आपका परपेंडिकुलर, ये होता है आपका बेस और ये होता है आपका हाइपोटेनस। आपको पता है since sine theta equal to कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है। कॉस थीटा आपका कितना होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस होता है ना, करेक्ट है ना, आपको पता ना पाकिस्तान का पैसा हिंदुस्तान हरा भरा, तो ठीक है इससे। अच्छा, टेन थीटा कितना होता है आपका, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो जैसा कि अगर मुझे ये फॉर्मूला का प्रूव करना हो तो प्रूव कैसे करोगे आप, RHS उठाओगे तो RHS जैसे कितना है आपका sine theta upon cos theta, और साइन थीटा आपका कितना है perpendicular upon hypotenuse, cos theta कितना है आपका base upon hypotenuse, hypotenuse से हाइपोटेनस कैंसिल, क्या आ गया perpendicular upon base, perpendicular upon base क्या होता है आपका टेन थीटा होता है, जो कि आपकी क्या है LHS। तो हो गया ना LHS equal to RHS, hence proved. तो आप याद रखिएगा एक टेन थीटा इक्वल टू होता है sine theta upon cos theta, और टेन का और रेसिप्रोकल कौन होता है, कॉट होता है। तो कॉट थीटा बच्चों कितना हो जाएगा, कॉट हो जाएगा टेन का रिवर्स, तो हो जाएगा आपका cos theta upon sine theta. ये बात समझ आ गई होगी I hope. Sign ये हम लोगों ने एक को प्रूफ किया हुआ है और फॉर्मूले से हम लोगों ने ये भी कर लिया। तो कुछ फॉर्मूले के बारे में आपको आइडिया मिल गया होगा, क्या होते हैं trigonometry क्या होती है, कौन से ट्रायंगल की बात करते हैं, कौन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, हम लोग साइड का मेजरमेंट क्यों कर रहे हैं और क्या कैसे हम लोग साइन का परपेंडिकुलर अपॉन बेस, कॉस का बेस अपॉन हाइपोटेनस, ये सब चीज़ों के बारे में, टेन परपेंडिकुलर अपॉन बेस है ना, साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ये सब चीज़ें रेशियोज आपको कैसे मिले, आपको कैसे सोर्स आपने लर्न कर लिया एक ही बार में, वो सब चीज़ों के बारे में, साइन का रिवर्स कॉसेक, कॉस का रिवर्स सेक, सेक का और टेन का रिवर्स कॉट क्यों होता है, क्योंकि आपका साइड का रेशियो रिवर्स होता है। फिर आपने sine theta into cosec theta 1 वाला फॉर्मूला देखा, टेन इंटू कॉट 1। फिर आपने ये दो फॉर्मूला एक की प्रूविंग देखी और एक आपको पता है टेन का रिवर्स ही कॉट होता है, तो आपने साइन अपॉन कॉस को कॉस अपॉन साइन। तो होमवर्क आपका यही है कि आज आपको ये सभी का नोट्स बनाने हैं आपको, और नोट्स बना के आपको लर्न करना है इन फॉर्मूलोज को और आपके क्वेश्चंस लगाने हैं। तो हम लोग एक करते हैं, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम लोग और देख लेते हैं ताकि जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा और क्लियर हो जाए, ठीक है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। तो बेटा जैसा कि यहाँ पे दे रखा है आपको साइन अल्फा, परेशान मत होना कि लो सर अब तो थीटा की जगह अब अल्फा आ गया, ए था तो बी आ गया, ये कोई दिक्कत नहीं है हमें। तो हम लोग क्या करेंगे, एक ट्रायंगल बनाएंगे, कौन सा आपको भी पता है अब तो, कौन सा ये ट्रायंगल बनाएंगे, राइट एंगल ट्रायंगल। अल्फा दिया है तो आप इसको अल्फा ले लो, ठीक है ना। और आपको सिंस we have आपको क्या दे रखा है, साइन अल्फा की वैल्यू 1/2, और आपको पता है कि साइन जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है ना, साइन थीटा इक्वल टू आपने रेशियो के बारे में देखा है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा 1, देखो ना परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस से कंपेयर कराओ तो परपेंडिकुलर 1 और हाइपोटेनस कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। तो हाइपोटेनस कितना हो गया आपका 2। अब आपका काम क्या होता है यहाँ पे, अब आपको तीसरी साइड निकालनी, क्या लगाओगे, पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या हो जाएगा by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस का square AC square, perpendicular square AB square plus base square BC square. तो कितना हो जाएगा, AC कितना आपका 2, 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 2 का स्क्वायर 4, AB 1 तो 1 का स्क्वायर 1 और ये हो गया BC square. 4 minus 1 हो जाएगा आपका 3 और ये हो गया BC square. तो BC की वैल्यू आपकी कितनी हो गई √3। तो आपका क्या आ गया √3। अब आपको क्या शो करना है कि this 1 equal to 0, ये शो करना है आपको। अगर आपको देखेगा, अगर आपको ये चीज़ शो करनी है तो आप क्या करोगे, now 3 cos alpha minus 4 cos alpha minus 4 cos cube alpha, आप सीधी वैल्यू रख दीजिएगा, अगर आपका 0 आ जाएगा तो आपका शो होकर हो जाएगा, ठीक है ना। तो 3 cos alpha, cos alpha कितना होगा यार अब इस ट्रायंगल में, तो cos का मतलब होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो cos कितना है, बेस कितना है आपका √3 है और हाइपोटेनस कितना है आपका 2 है, तो कितना हो गया √3/2, करेक्ट है ना हमारा, माइनस का 4। और यहाँ पे क्या लिखा है कॉस क्यूब अल्फा, तो क्यूब का मतलब कॉस कितना है √3/2, तो √3/2 का हमें क्या करना है इसमें बच्चों, क्यूब कर देना है। तो आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 3 √3/2 और माइनस, और ये √3 का क्यूब कितना होगा, √3 का क्यूब, इसका मतलब होता है √3 into √3 into √3, और √3 इंटू √3 होता है 3 और ये हो गया √3, तो कितना हो गया आपका 3 √3, समझ आ गया ना, 3 √3। और बेटा यहाँ पे 4 ऑलरेडी एक लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा 2 का क्यूब कितना होगा, 2 2 जा 4 2 जा 8 होगा, तो 4 2 जा 8, देखो आप √3/2 √3 √3 अपॉन 2 माइनस का 3 √3 अपॉन 2, और दोनों को कैंसिल कितना आ गया आपका 0 आ गया। तो ऐसे ही आपको देखिएगा कैंसिल करने पे 0 आपको मिल गया है, तो इससे समझ आ गया होगा कि आपको कैसे शो करना है, वैल्यू आपको सीधे पुट करनी लेनी होती है इन सभी में, कुछ भी दिया जाए। फॉर एग्जाम्पल आपको ये क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, तो इस क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है यहाँ पे, यहाँ पे क्या दे रखा है, आप इसको समझ आ गया होगा, यहाँ पे केवल वैल्यू रख के आपको सॉल्व करना है, ठीक है ना। अच्छा, इस क्वेश्चंस में आपको क्या करना है कि 3 tan theta by 4 दे रखा है, आप वही tan theta equal to क्या लगाओगे, perpendicular upon base, hypotenuse Pythagoras से तीसरी साइड आप फाइंड आउट करोगे, साइन और कॉस की वैल्यू रखोगे। थोड़ा यार प्रोसीजर थोड़ा लंबा हो जाएगा, जरूरी नहीं है कि जहाँ पे बात आपकी सुई से काम चल रहा है वहाँ पे भी आप तलवार घुसा दो। हाँ, तो समझ आया ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ जहाँ पे बातें आपकी सुई से काम चल जा रहा है वहाँ सुई ही काम चलाओ, क्यों इतनी बड़ी सी तलवार आप घुसाने पे तुले हुए हो। आपको मैं 2 मार्क्स का क्वेश्चन दूँ, आप पूरा का पूरा सॉल्व कर डालो। आपका बोर्ड एग्जाम में आप 5 मिनट इसमें लगा दोगे कैलकुलेशन रखने में, सब चीज़ें करने में, तो आपका क्या मतलब, आप तो लॉस में चले गए ना। बेशक आपका आंसर आ गया, उसकी वजह से आपका कहीं 4 मार्क्स का क्वेश्चन आपका छूट गया सेक्शन डी का, फिर क्या करोगे आप। हाँ, तो इसलिए आपको कहीं कहीं पे आपको दिमाग लगाना होता है, आप सिंप्लीफाई भी करने की कोशिश किया करो। जैसा कि आपको 3 tan theta equal to 4 दे रखा है, सिंस we have, आपको क्या दे रखा है 3 tan theta equal to 4, तो tan theta equal to कितना हो जाएगा, 4/3 हो जाएगा ना। नाउ ये कितना दे रखा है, 3 साइन थीटा प्लस का 2 cos theta upon 3 sine theta minus का 2 कॉस थीटा। आप मत वैल्यू ट्रायंगल बनाओ यहाँ पे, हो सके तो देखो मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैं डिवाइड करा दे रहा हूँ, डिवाइड बाई साइन थीटा से आप कॉस थीटा से जिससे भी कराना हो, divide by cos theta, correct है, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर। देखो क्या है कि कहीं पे आपका 2/3 लिखा है, मैं अगर 2/3 दोनों में 3 3 से डिवाइड भी करा दूँ ना, तब भी फ्रैक्शन में कोई भी फर्क हमारा नहीं पड़ता है। तो होगा क्या, मैं क्यों आप सोच रहे होगे सर मुझे कैसे पता चलेगा आपको डिवाइड करवाना है। यार भाई जब आप करने लग जाओगे ना आपको क्लियर हो जाएगा। देखो क्या हो जाएगा, जब डिवाइड कराऊंगा तो 3 साइन थीटा प्लस का 2 कॉस थीटा है, इसमें भी आप कॉस थीटा का डिवाइड करा रहे हो, और यहाँ पे कितना है 3 साइन थीटा माइनस का 2 कॉस थीटा, इसमें भी आप कॉस थीटा से डिवाइड करा रहे हो, आपका कितना हो जाएगा 3, देखिएगा ये कितना हो जाएगा 3 sine theta upon cos theta लिखा है, तो साइन अपॉन कॉस कितना हो जाएगा, साइन थीटा अपॉन कॉस आपने पढ़ा है टेन थीटा कितना होता है, sine theta upon cos theta, तो साइन अपॉन कॉस कितना हो जाएगा टेन थीटा, तो ये कितना हो जाएगा आपका 3 टेन थीटा हो जाएगा, plus 2 cos theta upon cos theta, cos से कॉस कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपका कितना प्लस का 2। इसमें भी ऐसे फ्रैक्शन आपका डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो 3 sine theta upon cos theta कितना होगा टेन थीटा, तो कितना बचेगा आपका 3 टेन थीटा।
माइनस का कॉस अपॉन कॉस कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना, माइनस का 2। और आपको अच्छे से पता है कि आपको टेन थीटा की वैल्यू कितनी दे रखी है, 4/3, तो 3 टेन थीटा की वैल्यू 4/3 प्लस का 2, 3 टेन थीटा की वैल्यू कितनी, 4/3 माइनस का 2, 3 से 3 कैंसिल, 3 से 3 कैंसिल, आपका कितना होगा 4 + 2 6, 4 - 2 2, 2 3 ज़ा आपका कितना हो जाएगा 3। तो इससे आप क्या करोगे, इस तरह से भी अगर आपको मैं ये बताना चाह रहा था इस क्वेश्चन से कि आप ट्रायंगल ना बना के आप थोड़ा सा कुछ ऐसा सोचो कि आपका क्वेश्चन थोड़ा आसान हो जाए। मैंने डिवाइड कराया कॉस से तो देखिएगा यहाँ पे 10 सीधा बन गया और 10 की वैल्यू पता थी, आपने डायरेक्टली पुट कर लिया। तो आप क्या करिएगा, आप ट्रायंगल बना के करिएगा इस क्वेश्चन को, आपका ये काम है। आप ट्रायंगल बना के करेंगे तो आप देखेंगे कि थोड़ा सा लेंदी हो रहा है, फिर आप इसको समझिएगा दोबारा से वीडियो को पॉज करके, तब आपको यहाँ से दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर हो जाएगा। कोशिश किया करें कि स्मार्ट वर्क किया करिए, हार्ड वर्क से ज़्यादा, गधे की तरह काम मत किया करिए, थोड़ा सा दिमाग लगा के काम करिए ताकि चीज़ों के बारे में आसान हो जाए। हम लोग ज़्यादा मेहनत, कम मेहनत से ज़्यादा हमें रिजल्ट चाहिए, ठीक है ना, ठीक है। तो क्योंकि हमारा जब टाइम बचेगा तो हमारा बोर्ड एग्जाम में छूटेगा नहीं क्वेश्चन पेपर हमारा, क्लियर है। तो आपका यहाँ से कॉन्सेप्ट, ये आपका मेजरमेंट ऑफ का साइड का कॉन्सेप्ट आपका अब क्लियर हो गया है। तो इन सभी क्वेश्चन से आपको जो क्वेश्चन मैंने काम दिया है वो आप काम करेगा। तब तक के लिए मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much video देखने के लिए, और जो नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो मिलती रहे। और जो अगर आपको पिछली वीडियो देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप वहाँ से वीडियोज़ को देख सकते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।